हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी। और आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं निसिम इज़ेकियल जी की एक बहुत ही प्यारी सी पोएम है। इस पोएम का नाम है फिलोसफी। तो फिलोसफी क्या होता है बच्चों? वो होता है दर्शन शास्त्र, और उसी को, उसी पोएम को आज हम एक्सप्लेन करेंगे। तो क्या बताया गया है इसमें? There is a place to which I often go, कि एक जगह है जहाँ पर मैं प्राय जाता हूँ। एक जगह है, वही प्लेस है, स्थान है जहाँ पर वो हमेशा चले जाते हैं प्राय। नोट बाय प्लानिंग टू, वह इस चीज़ की कोई प्लानिंग नहीं करते हैं कि भाई वहाँ जाना है उस जगह पर, बट बाय ए फ्लो पर वो चले जाते हैं वहाँ पर। अवे फ्रॉम ऑल एग्जिस्टेंट, वो जो चीज़ है वो वास्तव में नहीं है, वो जो स्थान है वो प्लेस है वो एक्चुअल में नहीं है, बल्कि कहाँ है उनकी इमेजिनेशन में है वो। To a cold lucidity whose will is uncontrolled, और एक जो प्लेस है वो बता रहे हैं कि वो उनके जो दिमाग में है और उस पर उनका जो कोई कंट्रोल नहीं है, नियंत्रण नहीं है, बल्कि जो वो चले जाते हैं उस स्थान पर। Here the mills of God are never slow, यहाँ पर जो मिल्स ऑफ गॉड, जो गॉड है भगवान की जो मिल है, मशीन है, उनको बोला गया कि वो कभी भी स्लो नहीं होती, वो हमेशा चलती रहती है। ये किसको बोला गया है यहाँ पर? माइंड को, मानव जो दिमाग को बोला गया है, उसके जो दिमाग में हमेशा जो है चीज़ चलती रहती है। तो यहाँ पर वो इमेजिनेशन पर जो सोचते हैं तो उसके बारे में उन्होंने बताया है। The landscape in its geological prime, वो बोलते हैं कि भाई पहले जो है कैसी थी जो पृथ्वी, अपने जो दिमाग है, इमेजिनेशन है, उसमें वो सोच रहे हैं। Dissolve to its so its quin quintessential slime, अब वो बता रहे हैं कि कैसे आ, सभी पृथ्वी कैसे थी पहले, आ, मिट्टी इन सबसे बनी हुई थी। A million star are bolted out, बहुत सारे बहुत सारे जो तारे हैं वो बुझ जाते हैं, फिर उनका जो है जन्म होता है तारों का। तो वो कैसे अपने जो दिमाग में सब चीज़ों के बारे में वो सोच रहे हैं। आई थिंक, मैं सोचता हूँ, of each historical passion as a blink that happen to the sad eye of time. अब बहुत ही इतिहास में ऐसी जो चीज़ें घटनाएं हैं वो घटित हुई होंगी जो बहुत ही क्या थी, दर्दनाक थी, बहुत ही बुरी थी, सैड थी, और पर वो उनके बारे में पलक झपकते ही उनके बारे में सोच लेते हैं कि भाई उस टाइम पर ये हुआ था, उसके बाद ये हुआ, उसके बाद ये हुआ, बहुत सारे इवेंट है, घटनाएँ हैं टाइम के बारे में, और वो इन सब चीज़ों के बारे में पलक झपकते ही सोच लेते हैं। तो अपने जो माइंड में इन सब चीज़ों के बारे में आ, सोचते हैं अपने जो पोइट हैं, कवि हैं। But residue of meaning still remain. Philosophy के बारे में बता रहे हैं कि हाँ ये सब चीज़ें तो भाई ठीक है, फिलोसफी है, दर्शन शास्त्र है, अध्ययन करते हैं हम, परंतु कुछ चीज़ें हैं ऐसी जिनके जो रेडियो रेजिड्यू अवशेष हैं वो आ, रहते ही हैं, जिनके बारे में जो है हमें साइंस भी नहीं बता पाती है। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं फिलोसफी भी हमें उन चीज़ों के बारे में नहीं बता पाती है। As a darkest myth meander through the pane toward a final formula of light, I too reject this clarity of sight. What cannot be explained, do not explain. अब यहाँ पे बता रहे हैं कि भाई कुछ है कि भाई कुछ क्लैरिटी ऑफ साइट है, जैसे साइंस है वो फैक्ट है, तथ्य है, उस पर आधारित है, is equal to M C square, तो फॉर्मूला है बहुत सारे जो साइंस के होते हैं उसमें जो है बिल्कुल सच बताया गया कि ये ये होता है, परंतु कुछ ऐसी चीज़ें हैं स्टिल रिमेन है जिनको जो है साइंस को भी उन चीज़ों के बारे में ज्ञान नहीं है, और जिसको जो है साइंस भी या फिर फिलोसफी भी और दर्शन शास्त्र भी उन चीज़ों को एक्सप्लेन नहीं कर सकता। तो ये यहाँ पर पॉइंट है, वो बोल रहे हैं कि उन ऐसी चीज़ों को जिनको एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता आप रहने ही दो, एक्सप्लेन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, और डू नॉट एक्सप्लेन दम, उनको आ, ऐसे ही छोड़ दो। The mundane language of the sense sings its own interpretation. अब जो बोल रहे हैं कि जो एक कॉमन सेंस है, जो समझ है, सेंस है, इंद्रियां हैं, आ, हम कुछ महसूस कर सकते हैं कुछ चीज़ों को, उनकी क्या होती है, अपनी ही इंटरप्रिटेशन होती है, चीज़ों को समझने का तरीका अपना ही होता है। Common things become by virtue of their common है, जो कॉमन है कुछ चीज़ें हैं uh, आसान होती हैं, वो उनका जो गुण होता है उनकी कॉमन कॉमन सेंस के भाई सबको इन चीज़ों के बारे में समझ है, तो बहुत ही साधारण होती है चीज़ें। An argument against their nakedness that dies of cold to find the truth it brings. तो यहाँ पर आ, उन्होंने जो पहले फिलोसफी के बारे में बताया कि भाई अपने जो दिमाग है कुछ चीज़ों के बारे में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, मैं अपने माइंड है उनमें चला जाता हूँ और सोचने लगता हूँ, और जो Mill of the god never slow down, और जो जो दिमाग आदमी का वो चलता रहता है, बहुत सारी चीज़ें हैं। इवेंट ऑफ द हिस्ट्री है जो जिनमें पलक झपकते ही with the blink of hand and eye I can summarize everything like that happened in previous time and like that. तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, but still the residue of something also remain. कुछ चीज़ें हैं उनके बारे में साइंस है, फिलोसफी है, ये सब भी एक्सप्लेन नहीं कर पाती है, और उन चीज़ों के बारे में एक्सप्लेनेशन की हमें साइंस से ज़रूरत भी नहीं है, उन चीज़ों को ऐसा ही रहने दो। तो ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, जिन चीज़ों को आप समझ में नहीं आ रहे हो उनको आप छोड़ दो, बल्कि जो जिस चीज़ को आपको समझा जाए उसको आप समझ लो। और कुछ चीज़ें बहुत ही क्या होती हैं, कॉमन सेंस होती हैं, जिनको अपनी इंद्रियां हैं, हम सेंसेज हैं, अपनी जो दिल की आवाज़ है ऐसे हम बोलते हैं, उन चीज़ों को हम समझ सकते हैं कि। और तो वो उन्होंने जो है पोइट्री है उनके माध्यम से भी हम उनको आ, समझ सकते हैं। पोइट्री क्या होती है, म्यूजिक ऑफ द सोल होता है, अंतरात्मा की आवाज़ होती है, उसके दिल से निकलती है पोइट्री कवि के। तो ऐसे ही उन्होंने बताया कुछ चीज़ों के बारे में, कुछ चीज़ों साइंस बता देती है, कुछ नहीं बताती है। और इस पोइम के फिलोसफी दर्शन शास्त्र के ऊपर अपने कुछ लाइनें उन्होंने पोइट है निसिम इज़ेकियल जी उन्होंने जो लिखी थी। आ, आशा करता हूँ आपको जो Explanation है इसकी कुछ ना कुछ जो है आपको समझ में आई होगी और आप अपने एग्जाम में इस तरीके के Explanation आप भी दे पाए होंगे। तो इस video में इतना ही बच्चों, मिलते हैं ऐसे ही किसी एक और Explanation में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।